नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज 69 में। मैं हूं आपके साथ अंकिता और बढ़ते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की ओर।
अखिल भारतीय कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी का जबलपुर आगमन हुआ। विधानसभा चुनाव को लेकर राहुल गांधी ने पश्चिम विधानसभा के अलावा जबलपुर पूर्व विधानसभा में रोड शो किया। पूर्व विधानसभा के काजघर में राहुल गांधी ने रोड शो के अलावा एक जनसभा को संबोधित किया। राहुल गांधी ने जनसभा में शिवराज सिंह और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर लगातार तीखे सवाल करते हुए राहुल गांधी जनसभा में शिवराज सिंह और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर लगातार तीखे सवाल करते रहे। राहुल गांधी ने मध्य प्रदेश के व्यापम घोटाला सहित कई मुद्दों पर शिवराज सिंह पर जमकर बरसे। राहुल गांधी ने कहा कि मध्य प्रदेश में कांग्रेस पार्टी आने के बाद जाति जनगणना कराई जाएगी, गरीब लोगों को रसोई गैस पाँच सौ रूपए प्रति सिलेंडर दिया जाएगा। राहुल गांधी ने आगे कहा कि मध्य प्रदेश में दलितों और आदिवासियों का शोषण किया जा रहा था। दलित आदिवासियों के अलावा पिछड़ा वर्ग के लोगों को भी प्रदेश में न्याय नहीं मिल रहा है। राहुल ने कहा कि जबलपुर के लोगों को इलाज के लिए अमरावती ट्रेन में बैठकर नागपुर जाना पड़ता है। प्रदेश में सरकार बनने के बाद नागपुर जैसा इलाज जबलपुर सहित प्रदेश में दिया गया है। जबलपुर से न्यूज़ 69 के लिए वाजिद खान की रिपोर्ट।
ठीक से सुनो, नरेंद्र मोदी कहते हैं ओबीसी की सरकार है और भागीदारी आपकी सौ रुपए में से तैंतीस पैसे की है। सौ रुपए में से तैंतीस पैसे की। और दिल्ली की सरकार में सौ रुपए में से दलितों का एक रुपया। और फिर ये लोग कहते हैं कि ओबीसी की सरकार है, दलित तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। इसलिए मैंने कहा कि देखिए, दूध का दूध पानी का पानी कर देते हैं। कैसे करेंगे? आपको कभी चोट लगी है? लगी? किसी का यहां, किसी के यहां पे टांग टूटी कभी? आपकी, जब आपकी टांग टूटी थी, पहला काम क्या किया आपने? अस्पताल गए, अस्पताल में आपने एक्सरे मांगा, आपने कहा कि भैया मुझे लग रहा है टांग टूटी है, मुझे एक्सरे चाहिए। एक्सरे हुआ, डॉक्टर ने कहा कि देखो भैया एक्सरे हुआ है, आपकी टांग टूटी। इसलिए मैं कह रहा हूं मध्य प्रदेश और हिंदुस्तान का एक्सरे होना चाहिए।
करा दो एक्सरे और पता लगाओ हिंदुस्तान की सच्चाई क्या है। मुझे दिख रहा है कि ओबीसी वर्ग को, दलित वर्ग को, आदिवासी वर्ग को दर्द हो रहा है, जबरदस्त दर्द हो रहा है। अब मैं कह रहा हूं कि भैया एक्सरे करा दो, पता लगा दो कि इस देश में आदिवासी कितने हैं, दलित कितने हैं, ओबीसी कितने हैं और ओबीसी में कौन सी कौन सी जात कितनी है। मेरा आपसे सवाल है, आपकी भागीदारी, दलितों की भागीदारी एक परसेंट से कम है, क्या आपकी आबादी एक परसेंट से कम है? तो जितनी आपकी आबादी है उतनी आपकी भागीदारी होनी चाहिए। जितनी, जितने पिछड़े लोग हैं उतनी भागीदारी उनकी होनी चाहिए। अब भैया मुझे बताओ, मध्य प्रदेश में पिछड़ों को तिरपन अफसर में से एक अफसर मिला है, सौ रुपए में से तैंतीस पैसे ओबीसी अफसर खर्च करते हैं, निर्णय लेते हैं। क्या ओबीसी की आबादी शून्य दशमलव तीन परसेंट है मध्य प्रदेश की? क्या नहीं? मैं आपको आज बता रहा हूं कि ओबीसी की आबादी कम से कम पचास परसेंट, पचपन परसेंट है। अगर आपकी आबादी पचपन परसेंट है तो सरकार चलाने में आपका सिर्फ एक अफसर क्यों? और वो अफसर, उसको कोई काम नहीं दिया, वो बैठा रहता है। सौ रुपए में से सिर्फ तैंतीस पैसे का निर्णय लेता है। जब मैंने ये बात पार्लियामेंट में रखी, नरेंद्र मोदी चुप हो गए। कहते हैं, पहले कहते थे मैं ओबीसी जात का हूं, हर मीटिंग में कहते थे ओबीसी, ओबीसी जात का हूं। मैंने कहा भैया आप ओबीसी जात के हो, सब ठीक, सब कुछ ठीक है, आप हवाई जहाज में उड़ते हो, हर रोज नए कपड़े पहनते हो, ओबीसी जात का आपने फायदा तो उठा लिया, चुनाव जितवा लिए, मगर जब ओबीसी जात की भागीदारी की बात आती है तो आप कहते हो हिंदुस्तान में कोई जात नहीं, ना कोई दलित, ना कोई आदिवासी, ना कोई ओबीसी। वोट लेने जाते हो, कहते हो भैया मैं ओबीसी हूं। आप वोट लेने जाते हो, कहते हो मैं ओबीसी। जाति जनगणना की बात होती है, कहते हो भैया ओबीसी जाति नहीं है, दलित जाति नहीं है। तो।
इस खबर पर आपकी क्या है राय, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। तब तक के लिए धन्यवाद।